मैंने देखा है कि धर्म जगत पे तो सबसे बड़ा नुक्सानास तक हुआ है उसके पीछे कारण है कि या तो धार्विंग पातों को हमने हिताबों में पढ़ा या आधुनी तोर में हमने पीवी चैनल पे लोगों के प्रवचन देखे या आश्रम में कोई बाबा एक घंटे के लिए अपने कमरे से बाहर आके प्रवचन देखे फिर कमरे में बाबश चल रहे हैं यह दर्म जगत की हानी है क्योंकि इन कारणों की विज़े से धर्म जो है वो शब्दों के रूप में हमाई जिन्दी विशान में बुदा केवल शब्दों केवल बाते अच्छी अच्छी तो यह जो है यह चीज़ नुक्साम पहुंचाती है करोनाकार है लोगों के पास इतनी पुरुसत नहीं कि आ सके फिर उनके आने के लिए जो इंजाम करने प तो फिर सकती पाट्शाला के संबन में एक विचार जन्मा मैं चाहता हूं कि मैं आपको ऑन्नाइन ही ऐसा दर्शन कराओं कि आप मेरा जीवन दीए यह अनुखी होगी पाट्शाला यह पाट्शाला नहीं होगी जिसमें एक गंते सौमी ती बैठ के बढ़िया से वस्त पह सकते हैं कि यह पाट्शाला डिर यह यह कभी कभी हमारे परिवाद में ब्रुच चाहिएं उसकी भी हो सकती है कभी-कभी गैजी जीन की sì जुस्ती सकते हो उग्या कभी आप देख सकते हो कि में खाना बनाते बनाते हैं कैसे लोगों को सुछाता पदा नहीं क्या होगाCr मैं आपको बताऊंगा कि हस्ते केल के कैसे द्यान में उत्रा जाए तो यह सखा कि पाडशाला में होने जा रहा है और इस पाडशाला को जो है हम जड़ी शुरू कर रहे हैं मैं अपने जीवन को खोल के रहे हैं और चाहता हूं आप यह जीवन को साथना के जगत से आपके संसारिक जीवन में आपके संबंधों में जो भी इस तरीके की प्रॉब्लम आ रहे हैं कि उन सब प्रोब्लम को दूर करते हुए उन सब प्राइब्म को भटाते हुए आपके जीवन में किस प्रकार से आनंद आए उसकी पूरी सप्चा होगी। साथ साथ मेरा व्यक्तिकल जीवन भी बहुत साथ को देखने हूं मिलेगा। तो यह सब चीजें जो हैं वो अब होने जा रही हैं आप इसके मेंबर बन सकते हैं और बीस दाई तक कर समय सिया गया रहा है कि आप अपना रेशेशन करालें और यह पार्ट शाला करें आप इस पाठ शाला को जो पांप फूरा एक साल तक दो मिट्र करेंगे उसके बाद मेरा चाहा है भूर हम पठ बाता ही उनमें से बहुत सेवे ,ड़ए बित मतर आएग जय कि इस योग निवह होंगे कि अपने शहर कर दो सक्का की पाठ शाला है में तो कि हम नाम आगे रखेंगे, उसे सम्मंदित सेंटर पुर्सा, तो यह सखा कि पाठ्षाला जो है, वो आपके भढ़म ही नहीं हखाईगी, आपको ऐसी समझ से भी भढ़ेगी, इस जगत में वोली भीखाईगी, आप बेहता दंग से बसे होगे। झाल